मेरे ह्रियानावासी मित्रों भाईों बहनों जैसे हम जानते हैं कि कुवेड महामारी के कारण से बहुत से इसके दुस्प्रणाम हुए हैं इनमें ये भी ध्यान में आया है कि कुछ परिवारों में बच्चों के या तो दूनों माता-पिता, या अगर उनमें से एक भी माता-पिता के नाते से उनकी देखवाल करने वाला को व्यक्ति या जिनों ने उनको पालने पोशने के लिए गुद लिया वा था ऐसे माता पिता उनकी डेथ के कारण से वो बच्छे अनात हो गए हैं अब इन अनात बच्चों की साहता के लिए हम एक योजना शुरू कर रहे हैं उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना तो यह मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना में सबसे पहला हमारा दा कि लिए जो देख्वाल और एक उनकी निए परिवार करें on a एक उनका जो का tah directly का नें बाल देख्वाल संस्थानों में हो कि यदि परिवार करते हैं तो भी का उनकी आं Dok सायता देना यह हमारापना दाइत्वा है इसके लिए पापने में तय किया है कि जो बच्चे परिवारों में रहेंगे ऐसे परिवारों में प्रती बच्चा प्रती महिने की राशी 18 वर्ष की आयू तक इन और्फन बच्चों को जहां ये पल रहे हैं उनको दी जाएगी और इसकी अत्रिक्त जब ये बच्चा पढ़ाई शुरू करेगा जब तक ठारा साल की आयू तक ये पढ़ाई करता रहेगा तो इनके इनको 12,000 प्रती वर्ष अन्ने खर्चों के लिए ये दिया जाएगा संस्थान में रहेंगे उनका पूरा खर्च बाल सेवा संस्थान जो बाल देख वाल संस्थान है जो कि अभी हर्यान में 69 है 59 है वहां सब खर्च होगा और साथ ही इनके नाम से एक आवर्ती जमा खाता खुलवाया जाएगा अठारा वर्ष की आयू तक प्रती महा पंद्रा के वालत नौजवान होकर 21 वर्ष का होगा चात्रत्वा चात्रा तो 21 वर्ष की आयू के बाद परिपक्वता राशी ये इनको दे दी जाएगी इसी प्रकार कई केसी ऐसे हैं जहां हमारी बच्चियां हमारी बेटियां जो किशोर अवस्था में अनात होई है ऐसी बच्चि उनमें पढ़ाई होगी चाहे वो चटी से आठवी हैं चटी से दस्वी हैं अत्वा बार्वी तक जो हमारे कस्तूर्बा गांदी बाल विद्याले हैं इनमें आवासिय सिक्षा मुफत में प्रदान की जाएगी और इन बच्चियों को जब इनकी शादी होगी उसके लिए अभी से 51,000 रुपए उनके खाते में जमा करा दिया जाएगा ताके समयत ब्याज उनको ये राशी उनके विवाद के समय ये उपलब्द होगी जो ये बच्चे विद्याले में पढ़ते हैं आठवी से बार्वी या कोई वोकेशनल स्टडी अथा व्यवसाइक पाठेक्रम में पढ़ाई करता है ऐसे बच्चों को शिक्षा में सहायता के लिए एक टैबलेट ये भी प्रदान किया जाएगा इस प्रकार से मुक्ष्यमंत्री बाल सेवा योजना के अंतरगत ये जो विद्यार्थी हैं जो बच्चे हैं ठारव वरस्ते की आयू तक इनको पढ़ाई में कोई अस्विदा ना हो जो परिवार इनको पालते हैं उनको भी ये सहायता मिल जाए कुछ बच्चों के खाते भैंकों में खोलकर उनको एक सुरक्षित भविश्य की और ले जाने के लिए कोई सहायता हो जाए इस योजना को हम लागू कर रहे हैं ये बच्चे चाहे व हर्याना की हर अपडेट के लिए बैल आइकन देबाए और सब्सक्राइब करें सिटलाइफ हर्याना फेस्बूक पर भी हर्याना की हर अपडेट के लिए सिटलाइफ हर्याना पेज को लाइक करें